नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया गया एक नया वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। दोस्तों, पिछले क्लास में हमने रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 तक का पढ़ाई किया था। अब दोस्तों इस क्लास में हम देखेंगे Pitt's India Act of 1784। दोस्तों मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 British गवर्नमेंट की तरफ से सबसे पहला ऐसा एक्ट था जो East India Company को कंट्रोल करने के लिए लाया गया था, बेसिकली रेगुलेट करने के लिए। पर उसमें बहुत सारे कमियां थी। वो कमियां को दूर करने के लिए 1784 में Pitt's India Act लाया गया। इस वीडियो में हम Pitt's India Act की बात करेंगे। तो दोस्तों आगे जाने से पहले वही बात है, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिए। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं Pitt's India Act of 1784। जैसे कि मैंने आपको बताया रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 जो British गवर्नमेंट की तरफ से सबसे पहला एक्ट था British East India Company को रेगुलेट करने के लिए, उसमें बहुत सारे शॉर्टकमिंग्स थे, बहुत सारे कमियां थी। तो बेसिकली इन शॉर्टकमिंग्स को एड्रेस करने के लिए पार्लियामेंट ऑफ ग्रेट ब्रिटेन ने 1784 में Pitt's India Act लाया। ये नाम कहां से आया? Name for the British prime minister William Pitt the Younger. उस टाइम के British प्राइम मिनिस्टर थे विलियम पिट द यंगर, इन्हीं के नाम से ये Pitt's India Act नाम आया। This act provided for the appointment of a board of control. देखो दोस्तों ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत सारे एक्ट्स याद करना पड़ेंगे। जैसे 1773 जो मैंने आपको पढ़ाया, अब 1784 आ गया, फिर 1786 का एक एक्ट आएंगे, फिर 1813 का चार्टर एक्ट आएंगे, फिर 1833, 1853, इस तरह आगे बढ़ते रहेंगे। तो एक एक टर्म सिस्टमैटिकली आप पढ़ाई करोगे ना तो आपको याद रहेगा। देखो 1784 में पहली बार बोर्ड ऑफ कंट्रोल करके एक टर्म आ रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। बोर्ड ऑफ कंट्रोल सबसे पहले 1784 के Pitt's India Act में लाया था। This provided for a joint government of British India by the company and the crown with the government holding the ultimate authority. तो दोस्तों पहले एक Court of Directors थे जो East India Company के थे, ठीक है। वो लोग क्या करते थे, Court of Directors for financial and commercial activities था, ठीक है। तो ये East India Company के थे। तो इनके ऊपर एक कंट्रोल करने के लिए, एक कंट्रोल लाने के लिए गवर्नमेंट ने, British गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल भेज दिया। Provided for a joint government for British India by the company and crown with the government holding the ultimate authority. तो बेसिकली अल्टीमेट अथॉरिटी जो है वो British गवर्नमेंट के पास आ गया, Court of Directors के ऊपर आ गया बोर्ड ऑफ कंट्रोल। तो धीरे धीरे British गवर्नमेंट ये चाह रहे थे, British East India Company ने जो डोमिनियन बना के रखा है, जो कंट्रोल बना के रखा है India के ऊपर, वो धीरे धीरे ब्रिटेन अपनी तरफ खींच रहे थे। तो इसका शुरुआत था ये board of control, right. A 6 member, देखो बोर्ड ऑफ कंट्रोल में 6 मेंबर थे, was set up for the political activities of court of direct political activities. देखो बेसिकली पॉलिटिकल एक्टिविटीज के लिए था, एंड Court of Directors को फाइनेंशियल एंड कमर्शियल एक्टिविटीज दे दिया। तो बेसिकली जो बिजनेस है, जो कमर्शियल एंड फाइनेंशियल एक्टिविटीज है, ये सब देखेंगे Court of Directors. इनके ऊपर पूरा कंट्रोल, एक पॉलिटिकल एक्टिविटीज का पूरा कंट्रोल रखने के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल लाया गया।
As the regulating act had many defects, it was necessary to pass another act to remove this defects. ये मैंने आपको बता दिया, रेगुलेटिंग एक्ट में बहुत सारे डिफेक्ट्स थे, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट मजबूर थे और एक एक्ट पास करने के लिए और अच्छा काम करने के लिए। अब देखते हैं दोस्तों प्रोविजंस ऑफ द एक्ट। 1784 का Pitt's India Act के मेजर प्रोविजंस क्या-क्या थे। For political matters board of control was there and for commercial affairs court of directors was appointed. Board of control जो ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से थे और Court of Directors जो East India Company की तरफ से थे। अब देखो दोस्तों, पॉलिटिकल मैटर्स के अलावा board of control took care of civil and military affairs, जो सबसे इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियोज थे। तो दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता दिया, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो मेजर मेजर पोर्टफोलियोज अपने पास ला रहे थे और पूरी कंट्रोल धीरे धीरे अपने पास ला रहे थे, तो इसलिए तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनाया। वैसे बोर्ड ऑफ कंट्रोल में छह मेंबर थे। कौन कौन? देखो नाम देखो, एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, एक चांसलर ऑफ द एक्सचेकर है एंड फोर प्रिवी काउंसलर्स है। ये नाम थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा आपको, क्या क्या है देखो दोस्तों, अभी की सिनेरियो, अभी जो यूके में चल रहा है ना, उस सिनेरियो से आप कंपेयर करोगे, सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट मतलब एक सीनियर मोस्ट मिनिस्टर या मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट बोल सकते हो आप, ठीक है। तो उधर से वैसे ही तो भेजा इधर इंडिया में। Chancellor of the exchequer, chancellor of the exchequer मतलब एक हाई रैंकिंग मिनिस्टर है यूनाइटेड किंगडम के गवर्नमेंट में जो ट्रेजरीज वगैरह देखते हैं। तो बेसिकली हमारे फाइनेंस मिनिस्टर से आप कंपेयर कर सकते हो chancellor of the exchequer. And four privy councillors. Privy council का मतलब क्या होता है? देखो दोस्तों, यूके में क्या है, मोनार्कियल हेड है, क्वीन है, तो क्वीन को एडवाइस करने के लिए एक एडवाइजरी काउंसिल टाइप का बनाया हुआ जिसमें एक्सपर्ट्स रहते हैं जो मोनार्कियल हेड, जो क्वीन को एडवाइस करते हैं सारे मैटर्स में, तो उसको प्रिवी काउंसिल बोलते हैं। तो वैसे उधर से भेजा गया फोर प्रिवी काउंसिलर्स को, chancellor of the exchequer and secretary of state जो बोर्ड प्रेसिडेंट रहेगा। राइट दोस्तों। In this dual system of control, the company was represented by the Court of Directors and British government by the Board of Control. ये मैंने आपको बता दिया। The act mandated that all civil and military officers disclose their property in India and Britain within two months of their joining. देखो दोस्तों, ब्रिटिश पार्लियामेंट को यह बात पक्का पता था कि East India Company के जितने भी मिलिट्री ऑफिसर्स है, जितने भी ब्यूरोक्रेट्स है, वो लोग बहुत पैसा कमा रहे थे बाई हुक और क्रुक, उनके पास बहुत पैसे थे, बहुत प्रॉपर्टीज थे। अभी भी अब इंडिया में बहुत सारे एरियाज में ऐसे ऐसे जगह हैं, ऐसे ऐसी प्रॉपर्टीज है जो ब्रिटिश ब्यूरोक्रेट्स के नाम पे है, मतलब नाम है बस। तो यह सब ऐसे नहीं हुआ, उस टाइम पर उन लोगों ने बहुत कमाया। तो ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के जो मेंबर्स थे उनको पता था। तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल आते ही क्या किया, ये बोला कि जितने भी सिविल एंड मिलिट्री ऑफिसर्स है ना, अपनी जो प्रॉपर्टी जितने भी है, चाहे वो इंडिया में हो या ब्रिटेन में हो, उसको डिस्क्लोज कर दो, बाद में देखा जाएगा जो एक्शन लेना है जो भी है, ठीक है, within two months of their joining. तो सबसे पहले बोर्ड ऑफ कंट्रोल ने ये काम किया कि all civil and military officers disclose their property in India and Britain within two months of their joining. दो महीने के अंदर, ज्वाइन होने के दो महीने के अंदर अंदर पूरे प्रॉपर्टी डिस्क्लोज कर दो।
अब दोस्तों देखते हैं प्रोविजंस ऑफ द एक्ट, ध्यान दीजिएगा। For political matters board of control was there and for commercial affairs court of directors was appointed, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। Board of control took care of civil and military affairs, it comprised of 6 people. देखो दोस्तों, बोर्ड ऑफ कंट्रोल के पास क्या-क्या पावर थे, एक तो मैंने बता दिया पॉलिटिकल कंट्रोल था, तो इसमें civil and military affairs board of control के पास थे। It comprised of 6 people, कौन कौन? एक है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो बोर्ड प्रेसिडेंट रहेगा, chancellor of the exchequer and 4 privy councillors. देखो दोस्तों, ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो बोलते हैं ना, ये अभी की सिनेरियो देखोगे ना दोस्तों, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में जो सबसे सीनियर मोस्ट मिनिस्टर रहता है ना, या सीनियर मोस्ट मेंबर रहते हैं, वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है। तो उस टाइम पे भी ऐसे ही हुआ होगा, एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट लाया जो बोर्ड प्रेसिडेंट है, चांसलर ऑफ द एक्सचेकर, ये नाम ध्यान रखिएगा, और 4 प्रिवी काउंसिलर्स थे। In this dual system of control, dual system मतलब board of control and court of directors में company was represented by court of directors and British government by board of control. ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से बोर्ड ऑफ कंट्रोल था और ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से Court of Directors थे। The act mandated that all civil and military officers disclose their property in India and Britain within 2 months of their joining. देखो दोस्तों, इस एक्ट में एक बहुत मेजर प्रोविजन ये था, सारे civilian officers and military officers को ये बता दिया कि जितने भी प्रॉपर्टी है इंडिया में एंड ब्रिटेन में, इसको डिस्क्लोज करने के लिए। दोस्तों उस टाइम के जो मिलिट्री ऑफिसर्स थे ना इंडिया में, ब्रिटिश बेसिकली, इनके पास बहुत सारे प्रॉपर्टी था। आप अभी भी देखोगे ना, जैसे इंडिया में कई एरियाज में ब्रिटिश नाम से बहुत सारे एरियाज जाना जाता है। ऐसा एरियाज ऐसा नहीं है दोस्तों, इन लोग जब इंडिया में थे तब की कमाई इनका, तो बहुत सारे प्रॉपर्टीज इन लोग ले चुके थे। और सिविल ऑफिसर्स भी जो ब्यूरोक्रेट्स थे उन लोगों के पास भी बहुत सारे प्रॉपर्टीज था। तो ये जो Pitt's India Act आया ना, उसमें सबसे पहले यह बता दिया कि ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से, तो बेसिकली ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या चाह रहे थे कि पूरा कंट्रोल उनके ऊपर होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो एम्प्लॉयज थे, जो स्टाफ थे, उन्होंने कमा के रखा है प्रॉपर्टी, मतलब बहुत सारे प्रॉपर्टी सिक्योर करके रखा है और सब ऐसे ही छोड़ देगा। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ये चाह रहे थे कि पूरे प्रॉपर्टीज अभी डिस्क्लोज करो आप, इसके बाद हम एक्शन लेंगे, राइट। अब क्या है, the governor general's council strength was reduced to 3 members. दोस्तों 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के अनुसार गवर्नर जनरल काउंसिल का स्ट्रेंथ थे 4, अब इसको 3 किया गया। ऊपर से ये जो 3 है ना काउंसिल मेंबर्स में, जो 3 में से एक रहेगा British crown army in India के जो कमांडर इन चीफ है वो। The governor general was given the right of veto, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। 1773 के एक्ट में गवर्नर जनरल के पास वीटो पावर नहीं था, मतलब काउंसिल मेंबर्स अगर कुछ डिसीजन बता दिया तो गवर्नर जनरल उसका ओवरटर्न नहीं कर सकता था। पर इसमें क्या किया, गवर्नर जनरल को वीटो पावर दे दिया, मतलब जो 3 काउंसिल मेंबर्स ने कुछ डिसीजन ले लिया, इसको गवर्नर जनरल अगर चाहे तो ओवरटर्न कर सकता था।
The presidencies of Madras and Bombay become subordinate to the Bengal presidency. In effect Calcutta become the capital of the British possessions in India. जो मद्रास प्रेसिडेंसी थी और एक बॉम्बे प्रेसिडेंसी था, ये दोनों बंगाल प्रेसिडेंसी का अंदर आ गया और कलकत्ता धीरे धीरे ब्रिटिश पोजीशंस की इंडिया का कैपिटल बन गया। अब देखते हैं दोस्तों कुछ फीचर्स ऑफ द एक्ट के बारे में। This act made a distinction between the commercial and political activities of the East India Company. Board of control जो आया था तो उसमें से कमर्शियल एंड पॉलिटिकल एक्टिविटीज तो अलग हो गया ना, तो उसी की बात कर रहे हैं। For the first time the term British possessions in India was used. तो देखो दोस्तों, धीरे धीरे ब्रिटिश अपने कंट्रोल पे ला रहा था पूरा India. British possessions in India term use करना शुरू किया। This act gave the British government direct control over Indian administration. The company become subordinate to British government unlike as in the previous Regulating Act of 73 where the government only sought to regulate. देखो दोस्तों, रेगुलेटिंग एक्ट में ये वर्ड था रेगुलेट। रेगुलेटिंग एक्ट नाम इसलिए दिया था, बस ईस्ट इंडिया कंपनी की जो एक्टिविटीज है उसको थोड़ा रेगुलेट करना है। पर ये जब ये 1784 का पिट्स एक्ट आया ना, उसमें company become subordinate, company subordinate बन गया बोर्ड ऑफ कंट्रोल का। तो बेसिकली ब्रिटिश गवर्नमेंट का सबॉर्डिनेट बन गया East India Company. This act established the British Crown's authority in the civil and military administration of its Indian territories. तो धीरे धीरे ब्रिटिश क्राउन की जो अथॉरिटी है, सुजरानिटी है, वो एक्सेप्ट कर रहा था इंडियन टेरिटरीज। तो पूरा इंडियन स्टेट्स एंड टेरिटरीज जो है ना, ब्रिटिश क्राउन के अंदर आ गया। Commercial activities were still a monopoly of the company. देखो दोस्तों, ईस्ट इंडिया कंपनी ऐसा नहीं था बिल्कुल चला गया, ईस्ट इंडिया कंपनी उधर ही थे और कॉमर्शियल एक्टिविटीज जो थे ना, जितने भी ट्रेडिंग वेडिंग था, वो सब ईस्ट इंडिया कंपनी का मोनोपोली ही था। अब दोस्तों देखते हैं drawbacks of the act. Pitt's India Act 1784 के मेजर ड्रॉबैक्स क्या क्या थे? The act was deemed a failure because there was no clarity on the boundaries between companies powers and government's authority. देखो दोस्तों, ये तो होना ही था क्योंकि 1773 से 1784 तक रेगुलेटिंग एक्ट चल रहा था, कंपनी को केवल रेगुलेट कर रहा था। आप जल्दी से 1784 में झट से आके एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल लाया और Court of Directors के ऊपर बिठाया, तब क्लैरिटी नहीं आ रहा था कि किसके पास पावर है अभी, कंपनी के पास या ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास। द गवर्नर जनरल जो थे, they had to serve two masters, East India Company and British Crown. मतलब गवर्नर जनरल जो है इन, इनको अभी दो मास्टर हो गया, एक ब्रिटेन में बैठे वो कंट्रोल कर रहा है बोर्ड ऑफ कंट्रोल, और ईस्ट इंडिया कंपनी जो Court of Directors है। There were no clear boundaries between the responsibilities of board of control and court of directors of the company. ठीक है, इसमें भी क्लैरिटी नहीं था, तो ये तो होना ही था क्योंकि ये ट्रांसफॉर्मेशन स्टेज था, मतलब रेगुलेटिंग से पूरा कंट्रोल ला रहा था। तो ये ज्यादा टाइम के लिए नहीं रहा ऐसा प्रॉब्लम, पर उस टाइम के लिए ये सब एक प्रॉब्लम था। गवर्नर जनरल को ऑन स्पॉट डिसीजंस लेना पड़ता था ये दोनों के बीच में खड़ा होके, राइट। तो दोस्तों Pitt's India Act 1784 के बारे में जो लेक्चर है इधर खत्म हो रहा है। उम्मीद है आप लोगों को कुछ सीखने को मिला होगा। अगले वीडियो में हम बात करेंगे 1786 के एक्ट के बारे में और 1813 के चार्टर एक्ट के बारे में। Till then bye bye, have a nice day.